नमस्ते, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ पंजाबी राजमा मसाला की रेसिपी, जिसको हम बनाएंगे एक ख़ास मसाले के साथ में, जिसे चावल के साथ में खाने में तो इसका स्वाद दो गुना हो जाएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी के लगभग राजमा ले लिया था। यहाँ पर मैंने लाल वाले राजमे का इस्तेमाल किया है। इसको रात भर भिगोने के लिए रख दिया था, तो ये अच्छी तरीके से भीग चुके हैं। आपके पास जो भी राजमा है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस हम राजमे को कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे और साथ ही मैंने यहाँ पर दो कटोरी के लगभग पानी ऐड किया है। याद रहे पानी बहुत ज़्यादा ऐड ना करें, दो से तीन कटोरी सफिशिएंट है। साथ ही आधा छोटा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे, जिससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। दूसरी बात है, राजमा बहुत झटपट से पकेंगे। अब हम इसको गैस पर रख देंगे एक सीटी हाई फ्लेम पर और चार से पाँच सीटी लो फ्लेम पर आने तक इसको पकने देंगे। तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चार मीडियम, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, एक अदरक और हरी मिर्च लिया है। हरी मिर्च का तीखापन आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर पेस्ट तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ मैंने चार छोटे चम्मच के लगभग घी लिया है। आप चाहें तो इसको तेल में भी बना सकते हैं, तो दो बड़े चम्मच आप इधर तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो राजमा सब्ज़ी है वो घी और बटर में बनाने में ही सबसे बढ़िया स्वाद देती है। तो घी के गर्म होते से ही एक चौथाई चम्मच जीरा, थोड़ा सा तेज पत्ता, ये ऑप्शनल है, एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। और अब मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के चम्मच जो हल धनिया पाउडर है वो ऐड करेंगे। धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करें, इससे क्या होगा कि जो सब्ज़ी की थिकनेस है ना वो बहुत अच्छी होगी। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, उसको क्रश करके डाल देंगे। कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे जिससे मसाले जले ना। तो अब ये भुन गए हैं मसाले, तो अब हम अपनी प्यूरी जो हमने तैयार की थी वो ऐड कर देंगे, इसको भी मिला देंगे। साथ ही बढ़िया से कलर के लिए आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है मैंने, इसको मिला देंगे अच्छी तरीके से। और आपको ये सारा प्रोसेस धीमी आंच में ही करना है, लो फ्लेम पर। अब इसको ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए, जिससे जो मसाला है अच्छी तरीके से पक जाए, ऑयल रिलीज़ हो जाए। तब तक हम अपने राजमा चेक कर लेते हैं। और ये देखिए राजमे कितने बढ़िया तरीके से पके हैं, एकदम खिले खिले राजमा है। और आप देखिएगा, मैं इसको एक बार चेक करके बताती हूँ, बहुत अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम इसको साइड में रख देंगे और हम अपना मसाला चेक कर लेते हैं। तो हमारा फिफ्टी परसेंट मसाला पक गया है, तो हम इसमें नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करने के बाद में भी अच्छी तरीके से मिला देंगे और फिर से ढककर इसको दो से तीन मिनट पकाएंगे, जिससे जो हमारा ऑयल है अच्छी तरीके से रिलीज़ हो जाए और सारे मसाले अच्छे से पक जाएं। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है, सारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। तो हम इसको एक बार मिला देंगे।
इसमें बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है, कलर भी बहुत अच्छा है। बहुत ज़्यादा मसाले हमने ऐड नहीं किए हैं। तो अब हम इस स्टेज में अपने राजमा ऐड कर देंगे पानी सहित, बढ़िया से मिला देंगे। और ये देखिए कंसिस्टेंसी इतनी ही काफ़ी है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा ही रखें क्योंकि जब ये उबलेगी तो ऑलरेडी गाढ़ी हो जाएगी। तो गाढ़ी और सब्ज़ी का कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो चावल के साथ में तो ये कंसिस्टेंसी अच्छी ही लगती है। तो एक उबाल आने पर अब हम इसको गैस का फ्लेम लो कर देंगे और 10 से 15 मिनट इसको अच्छे से पकने देंगे, जिससे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए। और ये देखिए एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है। ये देखिए चावल के साथ में ये बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि जब ये ठंडी होगी तो ऑलरेडी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। तो अब हम इसमें अपना खास मसाला, जो कि हमारा मैगी मसाला है, वो अब हम ऐड कर देंगे। इससे सब्जी का जो स्वाद है ना वो दो गुना हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा नहीं, मैंने सिर्फ आधा पैकेट ही इसमें इस्तेमाल किया है। अगर आप इसको स्किप करना चाहते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। साथ ही बढ़िया से टेस्ट के लिए आधा छोटे चम्मच बटर और बढ़िया सा कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसको मिला देंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ढककर दो मिनट के लिए रख देंगे, जिससे जो सारा फ्लेवर्ड है वो सब्ज़ी में अच्छे से आ जाए। तो रेडी है हमारे राजमा मसाला की सब्ज़ी। देखिए कितनी आसानी से बन गई और खाने में तो बहुत ही अच्छी लगती है। राजमा तो सभी का फेवरेट होता है, जहाँ तक तो चावल के साथ में तो ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है। बस तो आप भी इस तरीके से बनाइए, झटपट से बनती है, सबको बहुत पसंद आती है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much.